आपको भी पैसों की यहाँ पे ज़रूरत पड़ चुकी है और पैन कार्ड साथ में आधार कार्ड के बेसिस के ऊपर आप यहाँ पे लोन अप्लाई करने के बारे में सोच रहे हो तो आज मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन बताऊँगा। इस एप्लीकेशन से आप एक हज़ार से लेके पाँच लाख रुपए का यहाँ पे लोन ले सकते हैं और इस लोन को आप इंस्टेंट अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र भी यहाँ पे कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे जो अप्रूवल मिला पूरे तीस हज़ार रुपए का मुझे यहाँ पे अप्रूवल मिल चुका है। तो इस लोन को अभी मैं आपके सामने यहाँ पे अप्लाई करके दिखाऊँगा। और जो एप्लीकेशन है एकदम आरबीआई से अप्रूव्ड एप्लीकेशन है। अब मैं चलता अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आपको प्रॉपर डिटेल यहाँ पे शेयर कर दे रहा हूँ।
तो आज मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन बताऊँगा, इस एप्लीकेशन से आप एक हज़ार से लेके पाँच लाख रुपए का यहाँ पे लोन ले सकते हैं और इस लोन को आप इंस्टेंट अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र भी यहाँ पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक लोन की फैसिलिटी मिलेगी, साथ में आपको यहाँ पे एक पे लेटर की भी यहाँ पे लिमिट मिल जाएगी। अब जो आपको पे लेटर की लिमिट मिलेगी, आप उस लिमिट से ईएमआई के ऊपर कोई भी सामान को बाय कर सकते हैं। एक मंथ से लेके पूरे छत्तीस मंथ का आपको यहाँ पे टाइम मिल जाएगा। तो यहाँ पे इसको आपको यूज कैसे करना है, एप्लीकेशन आपको कहाँ मिलेगी, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, उसके लिए आपको वीडियो को एकदम लास्ट तक यहाँ पे देखना है, तो ही आप इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए एलिजिबल यहाँ पे हो सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको ऐसा ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो लोन का अमाउंट है, मतलब कि पे लेटर का, तो यहाँ पे पूरे चालीस हजार रुपये का आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो मैं इसको क्लोज करके भी आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। तो पे लेटर आप यहाँ पे देख सकते हैं चालीस हजार रुपये की मुझे यहाँ पे लिमिट मिल चुकी है। तो आप भी यहाँ पे पे लेटर की लिमिट भी ले सकते हैं, साथ में आप यहाँ पे Personal loan भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो आज मैं आपको दोनों बातें बताऊँगा, कैसे आपको Personal loan लेना है और कैसे आपको पे लेटर सर्विस यहाँ पे लेनी है। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं आपको करना है क्या, आपको यहाँ पे सबसे नीचे वाले लोन वाले ऑप्शन पे आपको आ जाना है। तो जैसे आप लोन वाले ऑप्शन पे आएँगे तो आपको यहाँ पे ऐसा ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक पे लेटर की सर्विस यहाँ पे मिल जाएगी। अब जो मेरी पे लेटर की सर्विस है चालीस हजार रुपये की मेरी सर्विस है। उसके बाद आप ऊपर करके अपनी जितने भी लिमिट है उसको यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर आपको ईएमआई के ऊपर कोई मोबाइल चाहिए तो मोबाइल भी परचेस कर सकते हैं, जो भी आपको सामान चाहिए वो सामान आप यहाँ पे परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने उन्नीस हजार चार सौ अड़तालीस रुपए के एक मोबाइल को बाय किया था। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि उन्नीस हजार चार सौ अड़तालीस रुपए का मैंने यहाँ पे एक मोबाइल को बाय किया था। तो मेरी जो ईएमआई बनेगी तो अठारह सौ उनतालीस रुपए मेरी ईएमआई बनी थी और बारह मंथ के लिए मुझे यहाँ पे लोन मिल गया था। उसके बाद आपको जो इंटरेस्ट लगेगा चौबीस परसेंट का आपको इंटरेस्ट लगेगा। तो यहाँ पे एक अच्छी एप्लीकेशन है, आप यहाँ पे लोन भी ले सकते हैं, साथ में आप यहाँ पे एक ईएमआई कार्ड भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो ईएमआई कार्ड आपको कहाँ मिलेगा तो वो भी मैं आपको बताऊँगा, उसके लिए आपको वीडियो को एकदम लास्ट तक यहाँ पे देखना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे काफी सारी लिमिट को यहाँ पे यूज भी कर मतलब कि मैं कर चुका हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि काफी लिमिट को यहाँ पे यूज भी कर चुका हूँ और अभी मेरी लिमिट यहाँ पे चालीस हजार रुपये एक्टिव है। तो चालीस हजार रुपये का मैं कोई भी ईएमआई के ऊपर सामान को बाय कर सकता हूँ, जैसे मैं टीवी ले सकता हूँ, फ्रिज ले सकता हूँ, एसी ले सकता हूँ और कोई भी मोबाइल को मैं यहाँ पे फ्लिपकार्ट पे जाके ईएमआई के ऊपर यहाँ पे बाय कर सकता हूँ। तो यहाँ पे आपको वीडियो को एकदम कंप्लीट देखना है अगर आपको यहाँ पे लोन की जरूरत है। तो यहाँ पे आपको करना क्या, आपको अप्लाई वाले ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है। तो जैसे आप अप्लाई वाले ऑप्शन पे आपको टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको ऐसा ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको ऊपर की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा Personal loan का।
आप यहाँ पे Personal loan भी ले सकते हैं एक हज़ार से लेके पाँच लाख रुपए का, और उस लोन को सिर्फ पाँच मिनट के अंदर ही आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी यहाँ पे कर सकते हैं। ऊपर की तरफ आपको आ जाना, तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं आपको आपको टू व्हीलर लोन भी मिल जाएगा और होम लोन भी मिल जाएगा, सेल्फ अपलोड लोन भी मिल जाएगा, एजुकेशन लोन ले सकते हैं, बिजनेस लोन ले सकते हैं, मोटोरियल लोन ले सकते हैं और न्यू कार लोन ले सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं आपको काफ़ी सारे लोन भी यहाँ पे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इसी प्रकार से आप यहाँ पे Personal loan भी ले सकते हैं, साथ में आप यहाँ पे ईएमआई का यहाँ पे कोई भी पे लेटर सर्विस भी ले सकते हैं और साथ में आप यहाँ पे एक ईएमआई कार्ड भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं ई वाले ऑप्शन पे टैप करता हूँ तो यहाँ पे आपको आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की तरफ से कार्ड मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जिसकी लिमिट मेरी यहाँ पे अस्सी हजार पे है, पर मेरी लिमिट अभी यहाँ पे ब्लॉक है, क्योंकि अगर आपका भी सिबिल यहाँ पे डाउन होगा तो हो सकता है कि आ, आपका भी यहाँ पे आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का कार्ड यहाँ पे ब्लॉक हो चुका हो। तो यहाँ पे पहले मेरा कार्ड यहाँ पे एक्टिव है, जैसे मेरी यहाँ पे जो लिमिट थी और यहाँ पे ज़्यादा लिमिट क्लोज हुई, उसके बाद जब मेरा जो सिबिल था वो एकदम डाउन आया, तो डाउन होने के कारण जो मेरे जो कार्ड था यहाँ पे ब्लॉक हो गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप यहाँ पे ईएमआई के ऊपर कोई सामान भी ले सकते हैं, पे लेटर सर्विस भी ले सकते हैं, साथ में आप Personal loan भी ले सकते हैं, साथ में आप यहाँ पे कार्ड भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो कैसे आपको यहाँ पे अप्लाई करना है, एप्लीकेशन कौन सी है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको वीडियो को एकदम लास्ट तक यहाँ पे देखना है। तो यहाँ पे आपको लोन अप्लाई करने के लिए करना क्या है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे जाना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, मोबाइल नंबर से इसको साइन अप करना है। जैसे इसको साइन अप करेंगे आपको ऐसा इंटरफेस मिलेगा। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा पे लेटर सर्विस का। अब आपको पे लेटर सर्विस का ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा कहाँ, अगर आप इसको यहाँ पे यूज करते हैं, अगर आप यहाँ पे फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन को यूज करते हो तो आप इसकी लिमिट को फ्लिपकार्ट पे भी यूज कर सकते हैं। अगर आपको फ्लिपकार्ट के ऊपर कोई भी ईएमआई के ऊपर सामान चाहिए, कोई भी सामान को बाय करना है तो आप यहाँ पे ईएमआई के ऊपर कोई भी सामान को बाय कर सकते हैं, क्योंकि इसको जो प्रोवाइड करता है वो करता है IDFC first bank. IDFC first bank की वहां पे लिमिट प्रोवाइड करता है आपको फ्लिपकार्ट पे, और वो फ्लिपकार्ट वाली ही लिमिट आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो एप्लीकेशन कौन सी है तो वो मैं आपको बताऊंगा, उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। तो आपको लोन सेक्शन वाले ऑप्शन पे आ जाना है। तो जैसे आप लोन सेक्शन वाले ऑप्शन पे आएंगे आपको यहाँ पे ऐसा वेट करना है, तो यहाँ पे आपको माई वाले लोन पे आ जाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको काफी सारे लोन मिलेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, अगर आपको यहाँ पे इस एप्लीकेशन पे लोन कोई भी मिलता है तो आपको उसकी रिपेमेंट एकदम टाइम पे करनी है। अगर आप उसकी रिपेमेंट टाइम पे करेंगे आपका सिबिल भी बढ़ जाएगा और साथ में आपकी लिमिट भी बढ़ जाएगी और साथ में आपको यहाँ पे ईएमआई का कार्ड भी यहाँ पे मिल जाएगा। तो शुरुआत में आपको यहाँ पे लोन मिलेगा। अगर आप उस लोन को अच्छे से क्लोज को मतलब लोन को अच्छे से यूज करते हो, उसकी रिपेमेंट अच्छे से करते हो, उसके बाद आपका जो यहाँ पे लोन है उसकी भी लिमिट बढ़ेगी और साथ में आपको एक कार्ड भी मिलेगा, साथ में आपको यहाँ पे पे लेटर सर्विस भी यहाँ पे मिल जाएगी। आप इसको यहाँ पे कहीं बाहर जाके भी ईएमआई के ऊपर कोई भी सामान को बाय कर सकते हैं। अगर आप किसी भी शॉप पे जाके ये बोलते हैं कि मुझे कोई मोबाइल चाहिए तो आप वहां जाके मोबाइल ले सकते हैं और आप उसको आसान ईएमआई के ऊपर वहां पे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक अच्छी एप्लीकेशन है, आरबीआई से अप्रूव्ड एप्लीकेशन है। सिर्फ आपको यहाँ पे एक देना है पैन कार्ड, एक देना आपको aadhar card, इंस्टेंट आपको यहाँ पे अप्रूवल मिल जाएगा। तो ज्यादा डॉक्यूमेंट आपको बिल्कुल भी देने की यहाँ पे जरूरत नहीं है। तो ना तो आपको यहाँ पे सैलरी स्लिप देनी, ना ही आपको यहाँ पे स्टेटमेंट देनी है, सिर्फ आपको पैन कार्ड aadhar card के ऊपर ही यहाँ पे लिमिट मिल जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सोलह हजार सात सौ नवासी रुपए का भी यहाँ पे एक मोबाइल लिया था।
तो जिसकी ईएमआई मेरी यहाँ पे पंद्रह सौ बयासी रुपये बनी थी। तो यहाँ पे देख सकते हैं बारह मंथ का मुझे यहाँ पे लोन मिला था और यहाँ पे जो मुझे जो इंटरेस्ट लगा था चौबीस परसेंट का मुझे यहाँ पे इंटरेस्ट लगा था। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको ईएमआई का टाइम बहुत ही कम मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि आगे पंद्रह सौ बयासी रुपये आपकी ईएमआई बनेगी और एक साल का आपका पे टाइम मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको बारह मंथ का पे टाइम मिल जाएगा। अगर आपको जैसा मर्जी मोबाइल चाहिए, अगर आपका पे कोई बड़ा मोबाइल चाहिए तो आप बड़ा मोबाइल भी ले सकते हैं। जैसी आपकी लिमिट होगी वैसे आप यहाँ पे मोबाइल को यहाँ पे परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं उसके बाद मैंने सोलह हजार चार सौ रुपए के मोबाइल को बाय किया था, तो जिसकी ईएमआई मेरी यहाँ पे इक्कीस सौ चौवन रुपये यहाँ पे बनी थी। तो ये भी लोन मुझे पूरे आठ मंथ का यहाँ पे मिल चुका था, जिसका मंथली इंटरेस्ट यहाँ पे देख सकते हैं तेरह पॉइंट तेईस परसेंट, क्योंकि जो इंटरेस्ट रेट है आपका डिपेंड करेगा आपके सिबिल स्कोर के ऊपर। आपका सिबिल यहाँ पे कैसे है, अगर आपका सिबिल यहाँ पे अच्छा होगा तो आपका जो इंटरेस्ट भी यहाँ पे कम लगेगा, अगर आपका सिबिल यहाँ पे डाउन होगा तो आपको इंटरेस्ट यहाँ पे ज्यादा देना पड़ सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको समझ आ गया होगा कि कैसे आप इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको लोन की जरूरत है तो लोन ले सकते हैं, पे लेटर की जरूरत है तो पे लेटर ले सकते हैं, अगर आपको ईएमआई कार्ड की जरूरत है तो आप ईएमआई कार्ड भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो पे लेटर से आप फ्लिपकार्ट पे जाके कोई भी सामान को बाय कर सकते हैं। अगर आप तीन हजार से ऊपर की शॉपिंग करती है उसको आप ईएमआई के ऊपर यहाँ पे बाय कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने फ्लिपकार्ट पे इसको तीन हजार से ऊपर को बाय किया था, तो मेरी जो ईएमआई बनी थी तो बारह सौ तीन रुपए मेरी यहाँ पे ईएमआई बन चुकी थी और तीन मंथ का मुझे यहाँ पे लोन मिल गया था, जिसका इंटरेस्ट रेट यहाँ पे देख सकते हैं कि चौबीस परसेंट का मुझे यहाँ पे लगा था। तो यहाँ पे आपको अच्छे से चेक कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। तो एप्लीकेशन कौन सी आती है यहाँ पे देख सकते हैं, IDFC first bank mobile banking, आप इसको जाके चेक कर सकते हैं, इसकी रेटिंग देख सकते हैं 4.8 की इसकी रेटिंग है और जिसके डाउनलोड यहाँ पे एक करोड़ प्लस इसके यहाँ पे डाउनलोड है। तो आप यहाँ पे इस कार्ड को बाहर से भी बनवा सकते हैं, अगर आपको ऑनलाइन बनवाना है तो ऑनलाइन भी आप इस कार्ड को यहाँ पे बनवा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। थैंक यू दोस्तों।